इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ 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 क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुवे को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीडी दिखे चलती जहां पब्लिक प्लेस पर सिगरेट भी ना मना है, उलंगन करने पर होगा जुर्माना धुम्रपान ना करें ना करने दें धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान मेहंगा पढ़ता है धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाहने वालों के लिए भी धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है शाराप पीना सेहत के लिए हानिकारक है भाट सम्रेट। झालों के लिए हानिकारक है जीनाली कि अजए हाई मीडिया वालों को मेरा नमस्कार मेरा पोता लव कुमार जिसकी ओम्र दस साल है वो मंदिर के सामने खेलते खेलते कहीं गुम हो गया है जो भी हमें उसका पता बताएगा मैं जिन्दगी भर के लिए उसे इंसान का एसान मंद रहूंगा उसे पचीस लाग का इनाम भी दूँगा हमारी पुलीस उसे पूरे शहर में ढून रही है जल्दी हम उसका पता लगा लेंगे और उसके लिए हमें आप मीडिया वालों का सयोग चाहिए हाई गुड मॉनिंग हैदरबाद आप सुन रहे हैं एफेम एफेम का मतलब रेडियो सिटी 91.1 आशेह की हॉट न्यूज है किड्नैप्स आपको बता दे प्यारे मासूम और नादान बच्चों को टार्गेट करके उनकी जिन्दगी के साथ खेला जा रहा है रिसेंट न्यूज इज लवकुमा नाम का 10 साल का बच्चा मिल नहीं रहा अब वो कहीं गुम हो गया है या किड्नैप हो गया है ये कहा नहीं जा सकता बच्चे के बारे में पता चलने पर रेडियो सिटी को SMS कीजिए सिटी स्पेस आपका नाम लेकर 56060 पर SMS कीजिए पेरेंट्स आप लोगों को मेरी एक खास रिक्वेस्ट आप अपने बच्चों बर थोड़ा ज्यादा ध्यान दीजिए और उन्हें आकेला कहीं मत जाने दीजिए सुनते रहिए एफम एफम का मतलब रेडियो सिटी 91.1 सर, सर, बार क्लोज होने का टाइम हो गया, उठिया ना सर सर, क्या हुआ सर, ये ज़्यादा पीके आउट हो गया है ये कौन सी नहीं बात है, क्या इन्होंने बिल पे किया दिया, और टी भी दिया सर ड्रिंकर क्या बाले को फोन करो, वो इसे ले जाएगा टिप भी ले गया कंजूस कहीं का हेलो भीया ओके, टू मिनिट्स में आता हूँ टू मैं आता हूँ चाला… ौ एहाला… अघो, अईब कर्या हो्याовых और झाल मौ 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 ढौ Capital सबस्क्रिक दो कर दो कर दो पाणसो का है नमस्य भाईया मेरा पैसेंजर का है अंदर है एंदर है लॉफ यॉ टो कहा हुदरना है अब हों साँ अ देचान नहीं गाड़ी प्रिपेर है प्लेस और फेर इन पाम्फरम होने के बाद ही इनकमिंग और आउटगोंग होगा इसलिए यह कि दो मैं देखर चलिए अरे सिधा बेटो मा अलो वीजे बार एंड रेस्ट्रांट ओके टू मिनिट्स चलो अंदर बेटो चलो बैग जाओ तुम्हें उतारूंगा ओके फर्स्ट मुझे उतार देना कब चड़ा वो पॉइंट नहीं है कितनी चड़ी वो पॉइंट है मैंने फुल कंट्री चपा प्रेले मुझे ड्रॉप करना इंटारूंग पीतियो और इसे ओर्डर करो तो पता लगेगा यह फर्स्ट मुझे उतादिना प्लीज कितनी स्पीड में चल रहा भाई और सिक्स्टी यह बिए जिस्टी की कोई स्पीड होती का बच्चा सम्झा बढ़े बयठे यह पेचा सबीड़ा अ हाँ हाँ भाईया 70 मैं कहता हूँ 220 में लेगा 220 में तो एक्सिटेंट होगा राइविंग मुझे दे अपन वनेटी पे चलते हैं जलो जलेए अरे तुम मुझे देना मैं चलाता हूँ यह पगाद आजा इदरा आजा इस लो रखो अरे आगी देखो गाड़ी है अरे क्या कर रहे हो संबलके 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 यह मेरी रोजी रोटी है इसका कहते है असले ड्राइवी है यह उड़ा की को क्या कर रहे हो अरे अभी बहार निकलो मेरी काड़ी खाराब हो जागी चलो अरे अरे सेजवां चटनी यह यहां पर कब लगी तेबल नंबर फोर में बेवडा कहां है हेलो भाईया भाईया यह क्या यह तो बिल्कुल मेरी कारबन कॉपी है दुनिया में एक जैसे साथ लोग होते हैं यह बात तो मैंने सुनी थी यह भी उने में से एक हो है क्या फरक पड़ता है यह पीने के लिए पैदा हुआ है मैं उतारने के लिए पैदा हुआ हूँ भाईया अरे कहां जाना है यह अंधिरा अंधिर से मिलने तक वो सूरच से सुभा होने तक हैं मुझे किसी सेफ प्लेस पर ले चलो सेफ प्लेस अभी इसे सेफ प्लेस के लिए कहां लेकर जाओं सर्पकल्डिया क्या हुआ भाई तुम कौन हो बिल्कुल मेरी तरह दिखते हो हां मैं तुम्हारी तरह तुम मेरी तरह दिखते हो तो क्या हुआ तुम्हारे फादर का नाम क्या है नरसीमाचारी क्यों चारी है पर मैं तो, मैं तो नाइडू हूँ फिर हम दोनों फूड रिलेशन और ब्लड रिलेशन रहे तो ही ऐसा पैदा होते हैं क्या सत्य पे सत्य फिल्म में दो अमिता बच्चन नहीं है उनमें रिलेशन था क्या इतना ही नहीं एक और पुरानी फिल्म में बोल राधा बोल उसमें दो-दो रिशी कपूर हैं उनमें रिलेशन था करेक्ट है बाइदवे, मेरा नाम कुशाल है आएम प्रेम कुमार स्वीटली, लोग मुझे लव के नाम से बुलाते हैं ड्रिंकर्स कैप ड्राइवर हूँ समझा नहीं नहीं समझे तुम जैसे बार एंद रेस्टोर्न में पड़े हुए लावार इस लोगों को बार से उठा कर घर तक सुरक्षित पहुचा देता हूँ मतलब यहां मुझे मैं ही लाया हूँ ओके बाप्रे अभी आता हूँ एई चाचा सूप्रभाद कौन है रहे तू अज सुबह सुबह यहां पर क्या कर रहा है छे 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 बेवडे पी कर बड़ी-बाते करते हैं यह तुमने प्रूव कर दिया चाचा मुझे बेवडा कहता है तू कौन है यह पहले पता चाचा कल रात को तुम फुल पी कर टाइट थे तो मैं नहीं तो तुम्हारा एड्रस क्या है भाई नाइट टेम में इस कैब में और डे टेम में बस्ट आउप पार्क में कहीं पर असल मैं तुम्हें इस तरह से रास्ते में नहीं बचल लगना चाहिए यह देखो यह है मेरा घर इस घर में अकेला रहता हूं मैं यहाँ पर आउट हाउस खाली है आकर रहे हो उसमें आओ तैंक्स बोलने की ज़ता है मैं भाड़ा नहीं भाड़ा कौन मांग रहा है फ्री ओ उस हालत में एसी रूम कमिट कर दिया रहा देखो बाबू कमिट्मेंट्स आरे कैंस रेंट 10,000 रुपे, एडवांस 20,000 रुपे, चाहिए तो रहो वरना गेट अउट, गेट अउट, गेटrict, गेट अउट, गेट अचा बीस आजार की बाद छोडिये, 20 रुपे अभी नहीं है पीने के बाद बोलते है, आओ, उतरने के बाद बोलते चाहू यह कुई धर्मशाला है क्या फ्री में रहने के लिए तुम अभी तो अंदर गई थे ना तो फिर बातरूम से निकल के कैसे आ रहे हो वेसे कौन हो मैं भाईया मैं यहां नहीं रहाँ मैं निकल रहाँ इधर आप चल अरे काने जारो अंदर से आने वाला और यह बाहर से आने वाला दोनों सेम दिख रहे हैं क्या हुई बताना इतनी सी बात है यह पैसे रफ लो तुम दोनों इतना सेम कैसे दिख रहे हो मेरे डैडी के डैडी के डैडी के दादा जी और उसके डैडी के डैडी के डैडी के नाना जी दोनों सेम दिखते हैं तुम दोनों की माँ तो एक है ना? नहीं, एक ही टैप के नीचे हमने पानी प्याँ है, इसलिए हम दोनों की शकले मिलती हैं, लू का पट्टा पता नहीं एक ही टैप का पानी, इसलिए से हम भाईया, इस रूम की लगता है आपको बहुत जरुरुद है क्यों बोलो, मुझे एक लड़की चाहिए लड़की, भाईया, आप जैसे दिखते हो, वैसे हो नहीं वैसे, मैं तो पहले से ही सोच रहा था कि तुब अरे अंदर कुछ तो है हलो, मेरा मतलब था कि मुझे प्यार करके शादी करने के लिए एक लड़की चाहिए अरे यार, असले मैटर बताओ वो एक लंबी कहानी है ओ, फ्लाश बैक? तो फिर एक मिनिट अब बोलो, भाईया जब मैं छोटा था तभी मेरे ममी पापा गुजर गए उस समय मेरी नानी की तबियत भी बहुत खराब थी उन्हें डर था कि मैं कहीं दरदर न बटकूँ अरे सुम्बू, मेरा वग्त हो चुका है माजी, आपको कुछ नहीं होगा मेरी एक आखरी खोईश है तू पूरी करेगा बोलो माजी अपनी बेटी सुबालक्षमी की शादी मेरे नाती से करवाएगा जरूर माजी, मैंने आपकी बात को कभी टाला है क्या बच्पन से ही सुबालक्षमी को देखना उससे शादी करना और जिंदगी शेयर करना ऐसे कभी फिलिंग्स आई ही नहीं तुम्हें कभी फिलिंग्स आया ना आये मैंने अपनी माजी से वादा किया है तुम्हारी शादी मेरी बेटी से ही होगी वो बात नहीं अंकल और से सुन लो हम इज़द के लिए जिंदगी दाव पड़ागाते हैं बात इज़द पर आई तो मैं कभी किसी के नहीं सुनता सिर्फ फैसला सुनाता हूँ और मेरा फैसला है तुम्हारी शादी मेरी बेटी से होगी अंकल मुझे माफ करतीजिये मैं आपकी पसंद की लड़की से नहीं जो लड़की मुझे पसंद आएगी मैं उसी से शादी करूँगा मुझे ढूनने की कोशिश मत करना प्लीज मैं हैदराबाद जा रहा हूँ तुम अकल के दुश्मन हो भागते समय कोई अपना पता देता है गया वो क्या है ना मुझे जूट बोलने की आदत नहीं है अच्छा तो आप क्या करोगे लव मुझे एक खूबसूरत लड़की को ढूणना है इस शेहर में ऐसी कोई लड़की मिलेगी मिलेगी तुम्हें अब हैदराबाद की लड़कियों के बारे में क्या क्या बताओ जरहेने देखो देखते ही रह जाओगे सुचते रह जाओगे सपनों में आके सताय इनकी बाते हैं प्यारी कादिल इनकी अदर भाईया तेरी इस जनन में शादी नहीं होगी अरे तुझे एक से एक मस्त लड़किया दिखाईी मैंने मुझे ऐसी कोई चाहिए जिसे देखती फ्लैट हो जाओ मेरे हाट में लव बब जलने चाहिए अगर उसे जलाना है तो तुझ में फीलिंग्स होनी चाहिए फीलिंग्स तेरी जोड़ी ढूड़ने में मुझे बहुत तकलिफ हो रही है भगवान के अलावा और कोई नहीं ढूड़ पाएगा भगवान से होगा की नहीं उस माता से पूछ लेते हैं वो हो बहुत ताम जाम है भगवान से सब्सक्राइब मुझे वो योकिनी बहुत पसंद आई जे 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 तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या भया देवी का भक्त बनने की सोचो तो गलत बात नहीं है पती बनने की मत सोचो ये प्रकृती के खिलाफ है मा मैं बहुत परिशान हूं मा मुझे मेरे बिजनस में बहुत लॉस हो रहा है मा इस मुसीबत से बचने का रास्ता बताओ मा भर्त, क्या तुम कभी तिरुपती मंदिर गये हो मैं तु नहीं गया हूं मा लेकिन मेरे माबाप और बीवी गये हैं स्वामी स्वामी तुम मेहनत से उपर आए हो तो इश्वर ने कहा है तुम्हें उतनी ये मेहनत से अपनी मा को मंदिर की स्विर्या चढ़ाने होगी ये क्या कह रही है मेरी मा तो दो महने पहले ही गुजर चुकी है तुमने अपना रास्ता पूरा तय नहीं किया इसलिए बाला जी को गुस्सा आ गया है अधूरा छोड़ा काम पूरा नहीं कर रहे हो इसलिए तुम इतना कश्ट भोग रहे हो तो अब मैं क्या करूं मा तिरुपति जाकर दान करूं क्या एक मिनिट रुको स्वामी है? ओहो स्वामी जी से मैंने बात की है उन्होंने कहा तुम उतना ही दान हमारे यहां समर्पित कर सकते हो अगले हफ़ते मैं तिरुपति जा रही हूँ स्वामी जी के चर्णों में इन्हें मैं अर्पन परदूंगी बहुत अठी बात है माता, स्वामी का सेल नमबर मुझे भी दे दो मैं भी उनसे बात कर लेता हूँ अपना मूबंकर क्या हुआ? पाग आपको इस्पेशल दर्शन चाहिए? जी हाँ स्वामी ठीक है, एक्स्ट्रा खर्चा होगा जितना भी खर्चा हो चलेगा तो आप जड़ा इस तरफ से आईए लगता है दुझे टकला करेंगे तुम्हारी क्या समस्या है भक्त? अगर तुम्हें इतनी दिव्य शक्ती है तो हमारी समस्या तुम्हें पता होनी चाहिए भक्त, माता तो सब जानती है स्वामी को कुछ कहना है तो पहले हजार उपे कुण्डी में डाल दो भया एक मिनट जो हो माता का एक छोटा सा टेस्ट लेते हैं हम दोनों एक जैसे हैं तो हमारी मा एक है या फिर हमारी पपा एक है हमारी मा सिस्टर्स है या पपा प्रदर्स है तुम दोनों के बीच में मदिरा और सिर्फ चखने का ही संबंद है, लग्त संबंद विलकुल नहीं है और तुम इश्वर की बनाई सबसे खुबसूरत तचना धून रहे हो मुझे लव करने के लिए, अपने लाइफ शेर करने के लिए, एक होशियार और खुबसूरत लड़की की ज़रूरत है कितनी खुबसूरत लड़की चाहिए, जरा कहो तो सन्या सीनी नहीं होती तो मैं आपका ही नाम ले लिता बात क्या है, इतना तुम क्या सोच रहे हो वो लड़की अगर मेरे जितनी खुबसूरत हो, तो चलेगा न माता, बस माता, आपकी जितनी घुबसुरत, बस हो गया एक लड़की जो हुबभु मेरी तरह है, पूर्व दिशाकी और पार्क में मिलेगी, जाओ सेम एकदम तुम्हारी जैसी लड़की कैसे आ सकती है, मैं नहीं मानता कामात तुराणम नभयम नलज्जा, प्रेमात तुराणम नभूतो नभविश्यतो जब तुम दो हो सकते हो, तो हम दो क्यों नहीं हो सकते? मैं चलता हूँ माता शीक जाओ भाईया, मुझे कुछ कन्फ्यूजन है, मुझे सब क्लियर हो गया है, तुचल उनका सेट अप और गेट अप देखकर बेलकुल चोर लग रहे थे वो लोग अगर तुमुझे एंकरेज नहीं कर सकता, तो डिसकरेज तो मत कर, हो गया इमोशनल अब अब आ, आपको एसा लगता है पहली कहीं देखा है मुझे भी ऐसा ही लगता है मुझे तो लगता है आपके साथ मेरा जनम चन्मांतर का रिष्टा है एक्सेक्टली सेम फिलिंग्स रोज आप इस पार्क में आते हैं आप अगर रोज आओगी तो मैं भी रोज आया करूंगा तो फिर कल शाम 430 को मैं यहीं पर आपके लिए बेट करूंगी कहां जा रहे हो भाई वो माता को दक्षिना देने के लिए चलना मेरा वालेट बिना मांगे दक्षिना ले गई बोला था ना भाई वो एक नंबर की चोरनी है कंपवा मुझे बीना बता यहां नई दुकान खोली है चल नवस्ते सर कहिए क्या चाहिए एक किलो चिकान एक किलो मटाने किलो फीश चाहिए अरे यह चश्मे की दुकान है सर अमेने दिखता गया चल चश्मा दिखा यह सुपर है सर एक बढ़ ट्राइए कीजे यह देखिए नया मॉडल सर ट्राइए कीजे एक सेकंड रुखेगा ए ब्लू चीप माल लेने वाला चीप आदमी दिखता हूं किया वह जह कास्टली चीज़ दिखा एक बार यह ट्राइए कीजे बबाई से कली आया है यह मॉडल शहर में कहीं नहीं मिलेगा साथ एटम खरीदा है तो 2000 रुपय का मिलता है आपको डिसकाउंट नहीं चाहिए बिल कितना हुआ बॉल यह लिजे यह ब्रहू इस आइटम राजा को बिल देने का फायदा अब इस बिल में जितना एमांट होतना क्याश दिला का है मेरे साथ मजाग कर रहे हो क्या इस बिल का एमांट भरो वरनस सारे आइटम यहां रख दो अबाव वापास रखने है बोल रहे है ऐसे नहीं करता है तेरी तो प्रॉप यह अकलमंदी पहले दिखाने चाहिए थी इस एरिया में दुकान खोलने से पहले जैसे ग्राहक के बारे में पता किया था विलकुल वैसे ही हमारे बारे में भी पता कर लिया होता यादख ना आइटम राजा अब जैसे चेश्मा विशने वाले दुगान खोल खोल भाइन अच्छि टोपी पहना दी। अम्भूर भुवस्वाहा तस्यवितुल वरेण्यम भर्गोदेवस्य धीमही धीयोयोन प्रच्चोयां वैचलर के घर में लेडी वोईस हा अँओ.. मोटे के घर पे पतिवी सी लड़की सर्वमंगल मांगल्य शिवे सर्वार्थ साधी के शरण्यत्रंब के गऊरी नारायनी नमोस्तुते सर्वमंगल मांगल्य शिवे सर्वार्थ साधी के शरण्यत्रंब के गऊरी नारायनी नमोस्तुते ये क्या? ये सा बेटे बेटे क्या देख रहा है? ओम्भूर्भुवस्वाहा तस्यवितुल्वरेन्या भर्गोदेवस्यधीमही धियोनः प्रचोर्याद्या ओम्भूर्भुवस्वाहा अरे हटना क्या देख रहे हो बेटा अंकल वो अपने घर में जो लड़की आई है ना कौन है वो वो लड़की मेरे फ्रेंड की बेटी है आहां बहुत अच्छी है मेरे फ्रेंड की बेटी है मतलब मेरी भी बेटी है ऐसा वैसा कुछ सोचा ना मार डालोंगा सोचने में भी पाबंदी है अलो तुपर जो तुम्हारे साथ है उसे भी बता देना जब मैं हूँ तो दूसरे को इंट्री क्यों दूँगा बाई ससुर जी अरे बाप्रे चाचा चाचा बोलने वाला यहां रिष्टे को उलट पलट करके ही चला गया इस पे नज़र रखनी पड़ेगी क्या लग रही है काश यह मेरी हो जाए मज़ा आएगा यह लेस खुल गई इडियेट देखो भाई पहले राइट जाना उसके बाद लेट चानी जाना हां ओके भाई हां डोंट वरी डोंट वरी यह कहां चली गई है है मैं तो सीरेजली शौक हो गई तुम हैंदराबाद का बाई हम सब सोच रहे थे कि तुम दिल नीच लेगए लेकिन तुम यहां कैसे जिस घर में तुम हो उसी घर में मैं हूं लेकिन तुम यहां कैसे अमीर पेट में आई-क्यू कंप्यूटर कोर्स जॉइन किया है मैं परसु चोरनी को तुने में लाइन का था और यह क्या लूप लाइन है क्या ए असल में ऑफ लट्की कौन है नहीं कौन है वही मेरे पापा के फ्रेंड की बैटी आंकल की बैटी मतलब वह लड़की हैं मतलब इस उपवश्मी रस एक अपनी सुभू है क्या शौकuse पार्क में अपनी भाबी बेट करती होगी, चल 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 बाबी, भाबी कौन है यार? भाईया ऐसा क्यों कह रहे हो, आज पार्क में आएगी बोली दी न, वही, तुमारी लवर, हाँ, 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 याद है, अब चलो, चलो, हम कब से यहाँ पर वेट कर रहे हैं, लेकिन वो आई नहीं रही है, टाहिम पर आने के लिए वो क्या कॉर्पोरेट आफिस में जॉब कर रही है, फ्रीलैंसर है वो, ओ भाईया, कहां जा रहे हो, वहाँ है क्या देख कर आता हूँ, जाओ, ढूण लो उसे, मैं सुम्हें बसाने हो क्या, अगर सच में पसंदू तो मेरे साथ तुम्हें थोड़े शरारत करनी चालएंगे क्या करूँ? शराफत दिखानी है तो सिर्फ एक हग, बदमाशी करनी है तो चार चुम्में अरे बापरे चार चुम्में क्यों तुम कहो तो पूरे 40 चुम्में थूगा और तो एफिध बखेवेशा अग George क्या कर रहा है तू यो डिस्टप कर रहे हो भाया एक्चुली तुछे पता है तू किसके सथ क्या कर रहा है अरे यहां तो सुपा लक्षमी थी यह को रा गई अरे बाप्रे वन प्लस वन ऑफर है क्या बाइवन गेट वन फ्री मज़ा आएगा एक से बोर हुई तो दूसरा ऑप्षिन है क्या कर रहा है तू भी दख्का दे रहा है कोई बात नहीं पैसे निकाल पैसा बैसा कुछ नहीं चल भाग जब चिपक ना था तब तो चिपक लिया अब पैसा मांग रहे हूं तो डालाग चिपका रहा है तुम लोग मुझे समझते क्या हो अपनी यूनियन में कंप्लेंट करूंगी वही सबक सिखाएंगे क्या कहता है मैं करूं कंप्लेंट तुम दोनों को जो करना है वो करो यह बहुत है बोलने में भी अजीव है और सुनने में भी अजीव है चाहे जितना भी अजीव हो मुझे जाना है एजी अ दोनों एक जैसे दिख रहे हो बेटी अभी अभी तुमने इसे किस नाम से बुलाया वो मैंने वो मैंने तुमने इसे एजी करकर बुलाया हां उंकल यह तुम्हारा होने वाला पती है इड़ो ने कहा कि इनका नाम ही एजी है तो फिर उस बिल्ली आख वाले ने अपना नाम क्या बताया वो क्या नाम मैंने मेरा नाम नहीं बताया तो फिर अब भी बतातो माइनम इज प्रेम कुमार लेकिन प्यार से लव कुमार भी बोलते हैं लव आप यहाँ पर करेगा ना तुमारे टुकडे टुकडे करके चील कवों को खिला दूगा समझिया चल निकल यहां से ए जी आप दोनों एक चैसे दिखते हो लेकिन तुम शरीफ हो और यह एक नमबर का टपोरी मैं टपोरी? तुम्हें एक बाद बताओं तुम्हारा होने वाला पती एक चोरनी से प्यार करता है चोरनी मत कहो, देवी कहो देवी जैसी है वो मैं भी वही कह रहा हूं देवी जैसी रहने वाली चोरनी इए चुप रहो पापा फोन कर रहे हैं हाँ कहिए पापा कैसी हो पढ़ाई ठीक चल रही है ना मैं फिलाल दिल्ली में हूँ दिल्ली पूरा चान मारा लेकिन नहीं मिला उसका एक फ्रेंड मुमबई में भी रहता है अब मैं मुमबई जा रहा हूँ मैं तुम्हारे पती को हर कीमत पर ले आऊँगा टेंशन मत लेना अभी रखता हूँ बापरे इसे तो कैसे भी करके पटा नहीं है किया टुम्हार। क्या हमले क्या है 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 पिर बोल राए बेस्क बीजर को बाए मैंनी को रूद heel прикल मैंनी को अगा अगा ओुमर कुमर कुमर कुमर। अ दित कीता प्ललूं 2 ऑन मétait ब्लीं अजीन समर सीमर्सेसन मेरी हर स्किन बनिंग और फरीचे हैंने, एक मेरा डिम का हुआ अह उस्या गाला टेक फ्लींग ऑना रहें अंट के उसनुट हुआ देग्ट हेते सिक तो नहीं समस्किड मेन घ्टों जिया एक चॉर नियुटंग एड़े रूप! एड़े रूप! कहा जा रही है? मेरे भाईने भर की कमाई है उसमें! एड़े रूप! जोड़ मुझे! छोड़! तो मेरा पीजय करना सब्सक्राइज भाईजे सिवारूँगी! अड़े अड़े! अड़े अगरा! हुँ मैने पकड़ लिया! पकड़ लिया! चोड़! चोड़! अबेट? छोड़! भया! अच्छाइज विए बमने अच्छाईज कर दिया भया! टेखो क्या किया भ्या सौरि भआई तेरे वॉल्ट में कितने पैसे थे मैं यॉपना लगा अच्छा काम किया रुख तेरे पचास रुपे देता हूं जरूरत नहीं है उसका वॉलेट मैंने ले लिया है क्या हूँ अंकल कुछ खास नहीं वो जो तुम्हारे दोस्त का वॉलेट खो गया था ना वही वॉलेट दरसल इसको मिला है ऐसे लोग आजकर मिलते का है वॉलेट लेकर उसके घर तक पहुचाने चले आए यह फोन भी ना तुम लोग बात करो है यह लो तुम्हारा वॉलेट और मुझे मेरा पर्स लोटा दो काहे का पर्स उसमें का पैसा खर्च कर डाला है मैंने अरे वो तो सालरी अमाउंट था ड्यूटी कहा करती हो मंदिर में की पार्क का यह बताओ लड़की होकर चोरी करने में शरम नहीं आती इससे अच्छा कहीं कोई जॉब क्यों नहीं कर लेती जॉब किया तो जेब नहीं मां को खोदूंगी मेरी बातों पर ऐसे ही बारोसा मत करो चाहो तो चल कर देख लो मेरी मां से मिल लो बारोसा होने के बाद ही मुझे मेरे पैसे लोटाना अब मां कैसी है डॉक्टर अंकल 24 गंटे के बाद ही हम कुछ कह सकते हैं वेटन सी दो माहीने पहले एक्सिडेंट हुआ था उड़ाने वाले ने जरा भी मदद नहीं की बेचने के लिए कोई प्रापर्टी नहीं है और ना ही सपोर्ट करने के लिए कोई फैमिली मेंबर न मा को मरते देख सकती हूँ और ना खुद को बेच सकती हूँ इसलिए मैं ये गिनोना काम कर रही हूँ इसकी जरुवत नहीं है प्लीज मैं ये नहीं ले सकती इसे गिर्वी रखकर तुम अपनी मा को बचा लो मैं बाद में इसे छुड़वा लूँगा सत्या और एक जरुरी बात ये चोरी करना बन कर दो प्लीज तुम्हारी मा के ओपरेशन में जितना खर्चुगा वो सब मैं दे दूगा चलता हूँ भाईया जिसका बस्टन बेड है ब्रेड ही फूड है ऐसी सोच रखने वाले को रॉयल फूड और लक्जरी बेड दिया है तुमने और तुम्हारी लाइफ मेरी आखों के सामने स्पोईल हो रही है मैं देख नहीं पा रहा हूँ भाईया देख नहीं पा रहा हूँ तु चाही जो बोल बट आई लव सत्या पीक्स भाईया तुम्हारा पागल्पन पीक्स पर चटड़ गया है दिल से नहीं भाईया दिमाग से सुचो मैं चाही जहां से भी सुचूं पर मैं सत्या से ही शाधि करूँगा ओहो पागल हो क्या तुम कीचर में क्यों कूदना चाहते हो मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है ए तू अपनी लिमिट क्रॉस कर रहा है सॉरी सॉरी भाईया गुड नैट सर्ची सर्ची आइटम राजा आया हुआ आइटम राजा ये कौन है इस एरिये में आप नहीं हो उसके बारे में आपको नहीं पता ये आइटम राजा इतना खतरनाक है जितना कि आइटम बॉम नहीं है सेट वो अपने शॉप से आइटम खरी देगा तो आइटम तो दे नहीं होगा और उस आइटम का पैसा भी देना होगा मैंने नहीं दिया तो आपको इतना घिसेगा कि आपको मेरी तरह क्लीनर का काम करना पड़ेगा मैं समान को सेव कर सकता हूँ पर आपको सेव नहीं कर सकता सेट लेकिन कैसे सेव करोगे यहां बाउस को नहीं? तुम हो भाई हमको क्या चाहिए? एक फ्रीज और टीवी चाहिए भाई बस इतना ही? भाई, जरा ये रेट तो देखो अरे यहां देखो एक रुपए में टीवी तीन रुपए में फ्रिज क्योहार है ना सर, ओफर सेल 99% डिसकाउंट ऐजा है ग्या अच्छा दोसे, पांस टीवी पंच लाग पंदरा वाशिंग मशीन पंदरा लाग पच्छीस फ्रीज पच्छीस लाग पैक कर दे अरे मुनेम, बेल कितना हुआ हिसाब कर ले पचास हुआ भाई कितना? पचास रुपिया ओके येलो आइटम राजा को बेवकूब बनाने वाला खुद आइटम राजा ही है और कोई नहीं नमस्ते माजी नमस्ते बेटा मैं आपके लिए ये फल लेकर आया हूँ कौन हो तुम बेटा? मैं आपकी बेटी सत्या का फ्रेंड हूं माजी लेकिन मेरा एक बेटा है बेटा? कौन हो भाई आप? आप कौन हो भाई? मेरा नम वसंत है इनका जो एकलाओता बेटा है वो मैं ही हूँ देखो सत्या मेरी नजर में प्यार का बहाना बनाने जितना गलत है प्यार करने वाले को धोका देना उससे भी ज्यादा गलत है तुम मुझे बार बार धोका क्यों दे रही हो धोका खाता है वो तेरी कलती है धोका देना मेरा काम है ये प्यार व्यार मेरे पलने नहीं पड़ता मैंने जी जान से तुमसे प्यार किया मेरी मा की जो निशानी थी अंगुठी वो भी तुम्हें देती तुझे वो चेन और रिंग चाहिए ना एरिया के मारवाड़ी के पास गिरवी रखा है एक हफते बाद लाकर दे दूँगी सत्या मेरा मतलब वो नहीं था जैस्ट तुमसे मैं कितना प्यार करता हूं यह समझाना चाहता था कुशाल मेरी नजरों में पैसे की कीमत और जरूरत तुम्हारे प्यार से कहीं ज्यादा है इसलिए कहती हूं मेरा पीछा करना छोड़ दो आटो यहीं पर रोग दो सत्या, प्लीज मेरी बात को समझो तो, प्लीज सत्या, सत्या प्लीज, ये लो, चले जाओ कुशाल, मुझे भूंचाओ, सत्या, ठीक है मैं यहां से चला जाओंगा, लेकिन एक बात याद रखना, मुझ जैसे लड़के को मिस्स करके, तुम लाइफ लॉंग दुखी रहोगी चले जाओ, ये लो चॉकलेट, तुम मिलो, ये लो, ये तुम्हारे लिए, दीदी आप इतने दिन कहां गई थी, कुछ काम से बाहर गई थी, दीदी, ये किट्टू फिर से भीक मांगने गया था, ए, कितनी बार कहूं कि भीक मांगने नहीं जाना है, मेरे पापा ने भेज चाचा, ये उन बच्चों के लिए पैसे, याच से उन बच्चों की स्कूल फीज भर देना, ठीक है? हाँ, ठीक है, हम पर इतनी महरबानी क्यों? ही तै कर लिया है, कि तुम मेरी ही हो क्लो, टाइलो, बुक्स क्लो, और लिखने के लिए पैंसिल, शाप करने के लिए शापनर और मिटाने के लिए रवर चाहिए कम से कम एक बच्चे पर दो हजार पकड़ोगे, तो महरेने का बीस हजार होता है बीस हजार? हाँ, उतना कहां से लाऊं यार? हाँ, सिंपल भाईया, बैंक में दस लाग रुपया फिक्स डिपॉजिट कर दो इंस्टन्ट मनी गेन करने के लिए छोटे-छोटे रास्ते होते है, वो क्या है न, रेस लगा सकते है, जिस घोडे पर तुम दाव लगाते हो, वही घोडा जीतना जरूरी है और दूसरा ताश खेल सकते हैं, अब अगर ताश खेलो, तो तीन पत्ती हमारे हिस्से में गिरनी चाहिए होगी तरी बगवस, कोई और रास्ता है तो बोल नाम लबा कुमार, इसे जुनने पर 25 लगा है नाम? सपोज, जस सपोज, ये जो नन्हा बच्चा गुम हुआ है, वो अगर हमें मिल जाए सोचो, इन्वेस्टमेंट भी जीरो है, ऐसा हो सकता है ऐसा ही होगा भाईया, ऐसा ही होगा क्या हुआ है, इतना तो तुम लोग मेरी मयत में भी मूनी लटकाओगे रहे चला जाए भी आप पीने को कऊँगे तो भी पीएंगे नहीं भाई ऐसा क्या हुआ, आइटम छोड़के चलीगे ही क्या है आइटम छोड़के जाए भाई तो इतनी तकलीप नहीं होती तो फिर क्या करें? कोई बड़ा क्राइम करके पैसे कमाते हैं भाई तो फिर सुपारी लेके मडर करें क्या? भाई, रेंदो भाई, अगर हम जेल कहना तो हमारी घर वाली बाहर आ जाएंगी वैसे भी जमाना बड़ा खराब है तो फिर लेंड सेटल्मेंट करते हैं, खाली जगह पर कपजा करके पैसे मांगते हैं क्या बोल रहें भाई, क्या वेकार की बात है हमारे शेहर में कोई जगह खाली यह नहीं मची है और अगर खाली है, तो उसमें 10-20 माद पहले कपजा हो चुका है पैसे की वज़े से ही मेरी लाइफ बनेगी पैसो की वज़े से लाइफ में वाइफ आईगी ऐसा मैंने कभी सोचा नहीं था भाईया, प्राब्लम को बार बार याद करके दुखी होने का कोई फाइदा नहीं है यह इतनी आसानी से सॉल्व नहीं होने वाला जब सॉल्व होना हो तो हो जाएगा सही बोल रहे हो भाईया, वो पेपर वाला बच्चा उसे पकड़ो तो पच्चीस लाग रुपे पच्चीस लाग रुपे हमारी आँखों के सामने ही खड़े या कहा गया ग्रहा अगर लात मारे तो खुदा भी कुछ नहीं कर सकता चलो भाईया भाई, वो लड़का बेंस कार से उतर रहा है तो सोचो उसकी रेंज क्या होगी उसे ही किटनैप करते हैं और बीस लाग का डिमान करते हैं सिर्फ बीस लाग क्यों? पचास लाग डिमान करते हैं ए, स्मोग बम लेकिया बच्चा मेरी आपको के सामदे है शूट कर दूँ क्या? तो क्यों, उसे हार पहनाएगा उसे इसी वक्त शूट कर ठीक है भाई ठीक, बेशरम बेवकूफ एकदम बुरा चॉइस है भाईया, वहाँ देखो भाईया, रोड़ पर मिस हो गया था सडनली जाकर पकड़ा तो डर जाएगा साइलेंटली जाकर पकड़ लेते हैं इस बार मिस नहीं करेंगे साइलेंटली लेते हैं भाईया, जाइया, भाईया, इस देखो प्रशनली जाएग? प्राइ़ कर्या, प्राइबंगे इस नहीं करेंगे बार मिस अधे झाईया, प्रणिटलीं लेट कि माच जली है तक निचे चलो । कर दो फिर वभव implemented कर दो यह जी यह बच्चा कॉन है यह बच्चा गुम हुआ था इसको इसके मम्मी पापा के पास हम भी पहुचाएंगे और वो लोग हमें 25 लाग का रिवाट देंगे यह सब पेपर में भी दिया है जिससे हमारी सारी प्रोब्लम सौल हो जाएगी तुम लोग यह पैसो के लिए कर रहे हो इस बच्चे को उसके मम्मी पापा को दे दो उन लोगों की दुआ मिलेगी तुम दोनों को वेल्कम टू साक्षी न्यूज प्रमुक वियवसाई श्रीसा ग्रूप अफ कंपनी के एमडी प्रसाद राव जी का पोदा आधे गंटे पहले दिलसुक नगर के कला मंदिर से किडनाप हो गया है बच्चे ने अपने परसनल बोडी गार्ड से स्कूल से घर आते समय नए कपड़े लेने की जिर्द की वो उस बच्चे को मना नहीं पाए और मजबूरन उन्हें उसे कला मंदिर ले जाना पड़ा उसी दोरान स्मोक बॉम की मदद से कुछ गुंडों ने उस बच्चे को किडनाप कर लिया बच्चे को बचाते वक एक बोडी गार्ड को बंदू की गोली लग गई और उसने वहीं पर दम तोड़ दिया कमाल की बात ये है कि ये बच्चा पहले भी किडनाप हुआ था पर उसे ढून लिया गया था फिलहार के लिए बस इतना ही अपडेट्स के लिए देखते रही साक्षी नियूस ए जी शायद आपने पूराना नियूस पर पढ़ा है बच्चे और लेडी गुम होकर उसके परेंस को मिल गया था मिल गया था? मतलब? बच्चे को आपने दुबारा किड्नाप किया है हां किड्नाप किया है मुझे मत बारो मुझे मत बारो ए रंगा मैंने तुम लोगों को राना के पास काम पर लगवाया था ना और तुम लोग मुझे ही मारना चाहते है राना राना मैंने तुमारे सब कोई दो के बास ही ने की मुझे छोड़ तो मैं तुमारे हाद जोड़ आँ मुझे जाने दो तुमें शायद गलाप कामी हुई है खुद पर मैंने जितना विश्वास नहीं किया, अपने बाप पर नहीं किया, उतना तुछ पर किया, और तुम है क्या किया? लाला, लाला मुझे छोड़ो, मैंने तुमा से कोई दोगे भाजी नहीं की, राइख! अगर कमिट्मेंट में लास हुआ तो सहलूँगा, बरदाश्ट कर लूँगा, लेकिन दोखा दिया तो मार दूँगा! इसकी बारे में लोगों का क्या कहना है, आइए जानते हैं उन्हीं की जुबानी! किड्नेपर मुझे मिल गया ना तो उसकी बोटी-बोटी कर दूँगा! अगर वो किड्नेपर एक बार मिल जाये ना तो उसके बाल की जगा गरदन काट दूगा! बच्चे को किड्नेप करने वाला मिल जाये, उसे काटकर मिर्ची पाउडर लगा दूगा! पहले टीवी बन करो! टीवी पर जितने लोग दिखा है, सब भड़के हुए हैं! भाया! कहा जा रहे हो? बुली स्टेशन! बच्चा लोटाने के लिए! ऐसा मत करो! लवा! हमने तो कोई गलती नहीं की है, तो हमें डरने की जरूरत नहीं है! इमोशन में आके रॉंग डिसिशन मत लेना भाया! प्लीज! यह पुली स्टेशन, यह अरेस्ट, यह किड्नैपिंग, इसकी हमें क्या जरूरत है? भाया, पैसों की जरूरत मुझसे ज्यादा तो तुम्हें है! एजी, पिछली बार जब यह बच्चा किड्नैप हुआ था, तो कोई आदमी उसे बचा कर घर ले आया था! लेकिन उस आदमी को मार दिया गया ऐसी खबर आई थी! इसलिए थोड़ा संभल कर! लगता है इसका दिमाग खरब हो गया है! पापा फोन कर रहे हैं! स्पीकर आउन करके बात करो! बेटी सुब्बू! पूरा मुंबई भी छान मारा! लेकिन दामात कहीं नहीं मिले! सुबह तक हैदराबाद पहुँच जाओंगा! पापा उन्होंने मुझे गोवा से फोन किया था! वहां पर क्या कर रहा है वो? उन्होंने न वहां पर एक लड़की से टाका फिक्स किया है! जी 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 गोवा में लाओ! उसका नंबर दे मुझे! पब्लिक फोन से फोन किया था पापा कॉल बेक किया तो वो वहाँ से चले गए थे मैं अभी गुवा जाकर उसे डूड कर उसे पकड कर लाऊंगा तू बिल्कुल चिंता मत करना ठीक है? ठीक है पापा भापरे गुवा गय हो कभी वहाँ किसी भी लड़की को देखा तो बहुत सुंदर लगती है इनके दमाद को मैं परणाम करता हूँ उनी के चक्कर में तूम पूरा इंडिया गुम रहे हैं तुम लोग क्या सीक्रेट सीक्रेट बात कर रहे हो? नहीं मालिक नहीं हम दमाद के लिए प्लानिंग कर रहे हैं बहुत प्लान कर लिया पहले गाड़ी में बटो अंकल आप सब कौन हो? हम सब तुमारे दोस्त हैं अंकल मुझे मेरी मम्मी के परशाना है अंकल ले जाने के लिए ही लाए है जब तक हम ले नहीं जाते तब तक ज़रा सा शान्त रहना ओक्या अंकल आज मेरा हापी बदे अंकल हेए हैपी बदे टू यू हैपी बदे टू यू थैंक यू अंकल थैंक यू आंती मालिक, आने लीजिए माने फुन किया था? नहीं किया था सुबह से कितनी बार बोला फिर भी वो पानी तक नहीं पी रही है प्लीस, प्रेस, मीडिया सभी हमारे बच्चे को ढूणने में मदद कर रहे हैं प्लीस, तुम टेंशन मतलो प्लीस कुछ खालो मुझे भूक नहीं है मुझे अकेला छोड़ दो प्लीस, तुम चले जाओ यहां से प्लीस, ले मिया लो आँ, बच्चे का कुछ पता चला की नहीं अभी तक नहीं अंकल प्रेस में दिया है, कंप्लेन भी किया है चल दी ही कुछ होना चाहिए अंकल आपका कोई पुराना दुश्मन है क्या यह हाथ मदद के लिए उठते हैं किसी का नुक्सान पहुचाने के लिए नहीं समझ में नहीं आ रहा ऐसे में मेरा दुश्मन कौन हो सकता है बच्चा कहा है कैसा है, खाया भी है की नहीं कुछ पता नहीं चल अब इसका हाथ खोल दे भाई मुझे माफ कर दो, प्लीज भाई मुझे मत पारो, मैं आपके पैर बढ़ता हूँ भाई मैं आपके छोटे भाई जैसा हूँ अरे तु मेरा भाई जैसा नहीं है रे मेरा छोटा भाई ही है लेकिन तुससे यह उमीद नहीं थी अरे तुम लोग तस सालों से मेरे साथ काम कर रहे हो लेकिन फिर भी पचीस लाग की लालच में आकर तुमने उस बच्चे को उसके हवाले कर दिया अब सब के सब मरोगे इस बार बच्चे को मार करी वापस आऊंगा भाई जिन्दा नहीं छोड़ूना चलो जाओ टीक है भाई उससे उससे कोई नहीं पचा सकता कोई भी नहीं क्या ग्या जल रहा है अज कल की हिरोई ने छोटे-छोटे कपड़ों में गरम-गरम ऐसास दिलाती है भाई कैसा गरम-गरम ऐसास ले इतना गरम की छाती पंदा थोड़ तो ओमलेट है देखना है तो फ्रांट नहीं बैक देख नहीं का बैटो मेरा बैक देखने को नहीं कहा रहे पेपर का बैक पेज देखो उस दिन शॉपिंग मॉल में जो बच्चा दिखा था न वो बच्चा गुम हुआ है उसे ढून कर दोगे तो 25 लाग मिलेगा और अगर डिमांड किया तो एक करोड तक भी मिल सकता है अगर बच्चे को पकड़को उनके सुपूर्ट किया तो इनाम का 25 लाग मिलेगा हम एक काम करते हैं इनाम के रखाउं को 50 लाग करके छपपा देते हैं उसके बाद किसी को बच्चा मिलेगा तो वो हमें लाकर देगा तो हम एक करोड के डिमांड करेंगे पच्छास लाग लाने वाले को देगे, पच्छास लाग आपर रेख लेंगे, क्यों कैसे आइडिया भाई? हे, अपने पास कैश कीतना है? क्यों भाई? कार लेनी है, लेकिन उसके लिए कैश क्यों भाई? कार के लिए कैश क्यों भाई हमारे लिए तो सफ्री है हमने बिजिनेस बदल लिया ना अब प्री में कुछ नहीं पैसा दो और खरीदो अरे भाई आइटम राजा भाई कैसे हो भाई आईया पानी के लिए पैसे नहीं है थोड़ा मदद केजे भाई साब आगे बढ़ इनके पास पैसे नहीं होगे पुल यह भाई क्या पेश करूँ कोल रिंग क्या हार्ड रिंग एक हमें कार दे दे यार आप सेकेंड हैंड कार लेंगे तो हम लोग कौन से फर्स्टन है आपकी इमिज के लिए गंदा रहेगा भाई तो हम लोग कौन से जाब इतने आया हूं और यह बोल रहा है कि फ्री है बाबू क्वाटर के लिए वाटर नहीं है थोड़ा मदद कीजिए उसे यहां ले किया रहे एए इधर आ रहे यह ले भाई यह भाई तो चल निकला पहले पैसा उठा हां क्या यार दान करो या ना करो समस्या ही है इसे जल्द के बदले मेरा यह रिटन गिफ्ट है अब बोलिये क्या है मेरे पोते का कुछ पता चला है हम कोशिश कर रहा है ना हम आराम से नहीं बैठे हुए हैं मिलते ही आपको बता देंगे प्लीज सर में मेरे बच्चे के बिना रह नहीं सकती देखो में चौबिस घंटे में तुमा मेरी जिम्मेदारी तुम टेंशन मत लो टीवी और पेपर में आप ये न्यूस दे दीजिए अल्रेडी दे चुके हैं सर लिखा था कि 25 लाग का इनाम भी देंगे पबलिक ने पकड़ा तो 25 लाग है और पोलिस ने पकड़ा तो 25 रुपए भी नहीं ठीक है मिलते ही आपको इनफॉर्म कर देंगे अब आप जाएए भाईया हम बच्चे को उठा कर लाए थोड़ा पैसा मिलेगा सोच कर हमें लाले चाया अरे बापरे उठा किड्नेपर का टैग लग गया अब ये सब छोड़ो भाईया एक काम करते हैं इस बच्चे के घर जाकर इस बच्चे को दे देते हैं वो जितना भी पैसा देंगे उससे पांच कैप खरिद कर सेटल हो जाते हैं अब बस इस कंफ्यूजन को मैं सहे नहीं पा रहा हूँ भाईया वैसे ही मैं बहुत बड़े प्रॉब्लम में हूँ तुझे बड़ा क्या प्रॉब्लम में मतलब मैं इंसान नहीं हो क्या मुझे क्या प्रॉब्लम नहीं हो सकती वही तो प्रॉब्लम बता मैं लड़की से प्यार करता हूं क्या कहा तो कसम से किसी लड़की से प्यार करता है क्या भीया ऐसा बोल रहे हो मैं सच में प्यार कर रहा हूँ सच में प्यार करता है तो कौन है वो लड़की मैं बोलूगा तो आप बुरा मान जाओगे उस दिन पार्क में ए चीची भाया वो नहीं तो फिर कौन है वो अपनी सुबा लक्षमी भाया भाया ऐसे सीरियस ली मत देखो मैं सीरियस ली उसे प्यार करता हूँ ध्यान से सुन लवा मैं सुबा लक्षमी को तब से जानता हूँ जब हम छोटे थे वो सच में बहुत संसकारी लड़की है तुझ जैसे टपूरी के साथ उसकी नहीं जमेगी मुझ जैसे टपूरी को ही ऐसी लड़की पड़ती है भाया और तुम जैसे संसकारी लड़कों को टपूरी लड़की पड़ती है वो सब छोड़ों ना भाया मैं सुबा लक्षमी को फूलों से सचाऊँगा भाया लेकिन कैसे? वही बच्चे को दे देंगे तो हमारे पास पैसे आएंगे ना उससे मेरी लाइब सेट हो जाएगी क्या हुआ भाया? बेटा अब अपनी नया खुदी पार लगा ले भाया देखो लब तुम और वो एक जैसे बिल्कुल भी नहीं हो तुम सच में उन्हें बहुत सपोर्ट कर रहे हूँ चाहते तो मना कर सकते थे लेकिन तुमने ऐसा नहीं गया उन्हें हर कदम पर तुम मदद कर रहे हूँ तुम टपोरी तो हो लेकिन प्यार दियो सुबालक्षमी इतना सब कुछ बोल दिया लेकिन जो बोलना था वो तो बोला ही नहीं मैं छोटे गाव से हूँ मुझे शर्म आती है लेकिन मुझे नहीं आती एक चाय देना क्यों काका बच्चे के बारे में कुछ पता चला उसे ढूम तो रहे हैं लेकिन जो भी कोशिश कर रहे हैं सब बेकार हो रही है बच्चा मिले तो मुझे भी जरूर बताना काका क्योंकि मुझे डर है कि वो लोग उस बच्चे को मार न डाले ऐसा नहीं होगा नजाने कौन है वो लोग जो हम सब को इतनी तकलीट दे रहे जबसे वो बच्चा गुम हुआ है उसकी मा के हालत बहुत ही खराब है अनका एक निवाला तक उसने मुझे में डाला पता ने क्यों भगवान भी अच्छे लोगों को ही कश्ट देते हैं हम क्या कर सकते हैं काका अगर उस बच्चे को मिलना है तो उपर वाला ही कुछ कर सकता है हे लव हाँ बच्चे के घर से इंक्वाइरी करके आ रहा हूँ तु बच्चे को तयार कर मैं अभी कर आ रहा हूँ वो लोग बहुत अच्छे लोग हैं हम लोगों को कोई प्रॉब्लम नी होगी चलो ठीक है बईया अब वो 25 ला की बात कंफरम है ना कंफरम है तु जल्दी से बच्चे को तयार कर मैं अभी पहूँच रहा हूँ तक्यद तक्यद तक्यदा । हे अ हें किया जन्रू क क्या क्या लगा क्या अपने अब है मार डालेंगा तैरी तो तु जैंसे मारो तू मेरा बेर्र Academic चोटो बच्चे रुक यार ऐसे क्यों रो रहा है तू मुझे आइसक्रीम चाहिए आइसक्रीम चाहिए कुछ अलंकल को फोन करता हूं वह आते समय ले आएंगे मुझे अभी चाहिए नहीं तो मैं जोर-जोर से रहूँगा पॉपरे मत रोना हां मैं अभी लाता हूं तब तक कुछाल कुछाल लगता नहीं उसके नसीब में उसका चेन है हम भाहर से तो डोर लोक है लेकिन अंदर से टीवी की आवास आ रही है इस बच्चे को मैंने कहां देखा है कहां हाँ पेपर में देखा है मैंने इस बच्चे को लोटा दिया तो मेरा प्राब्लम सौद रहा है हलो हलो पीबी हाँ बोले सकते है बच्चा लोटाने वाले को 25 रुपया दोगे पेपर में ऐसा च्छपआ था ना यह खबर सही है क्या ओ च्छपा है तो जरूर मिलेगा है यही हलो हलो थैंक यू थैंक यू सह नमस्ते जी अरे आईए आईए बैठिए बैठिए ना आपका बेटा हमें एरपोर्ट में मिला बच्चा का है जी आइस्क्रीम खिलाने के लिए कॉंस्टेबिल से बाहर लेकर गया बच्चे को किड्नैपर करना चाहता था तब ही वो पकड़ा गया और मैंने आपको बुला ल यह तो मेरे दामाद जी है दामाद है आपका प्र आपके पोते को उसने किड्नैप क्यों किया किर्ण अपने बेटे का किड्नैप क्यों करेंगा श्रीशा के पास एक है क्रेंड के बासे के दोने टूइंस बच्चे हैं हाँ जी उन्हें से भाँ निकालो पर के सारी किरन जी ये ट्वीन ट्रीस का मुझे पता नहीं था सार सार क्या हुआ क्यों चिला रहे हैं और वह बच्चा का जो तुम्हारे साथ गया सार बच्चे को किसे ने किड्नाइप कर लिया है सार किड्नाइप कर लिया सार वह बच्चा हो बहुत होगे आप लोगा ड्रामा एई तेरी कहानी में मुझे कोई दिल्चस्पे नहीं है मुझे मेरा बच्चा वापस यह बस तामाद जी मेरी बात तो सुनिये आप चुप रहिए जितना सुनना था उत्रा सुन चुका हूं मैं किर मैं बता दूगा कि मैं काउन हूँ कैसे पुलिस वाले हो तुमसे एक बच्चे को ढूंड़ने को कहा दूसरा बच्चा भी खो दिया सार चल बिटिया भगवान इस चहर के बच्चों की सुरक्षा के संबंद में विपक्ष की पार्टी के लोगों ने बहुत हमक्षा मक्या इससे तो मेरा कैप का धंद ही अच्छा था हूँ क्या कर रहा है लगेच क्यों पैक कर रहा है उस बच्चे ने आइसक्रीम के लिए मुझे बाहर भेजा और मेरे आने तक वो कहीं भाग गिया अब वो बच्चा पूलिस टेशन जाएगा यह कंफरम है और मेरा नाम यह कहां मिल गया तुम्हें पूलिस टेशन के पास अबे मैं तो ताला लगा कर गया थाला तो तो बाहर कहां से निकला कौन हो अंकला मुझे यहां क्यों लाए हो और अब एक breaking news पिछले हफते किड्नैप हुआ बच्चा जो प्रसिद बिजनसमेन प्रसाद राव का पोता है जिसका नाम लवकुमार है अब तक नहीं मिल पाया है हैरत की बात यह है कि उस बच्चे को पुलिस ने बरामत कर लिया था उसके बाद फिर से उसकी kidnapping हुई है फिर हमारे सूत्रों से हमें सूचना मिली है कि उनके एक ही चेहरे के जुणवा बच्चे है एक बच्चे का नाम है लवकुमार और दूसरे का नाम है कुशल कुमार सूचना मिली है कि पती-पतनी अलग रह रहे हैं और एक-एक बच्चे को पाल रहे हैं आपको बता दें, जैसे ही इस फैमिली में एक बच्चे के बाद दूसरे बच्चे की किड्नैपिंग हुई पूरी मीडिया में समसनी फैल गई है भाईया, अब सारी बाते क्लियर हो गई जो हमारे पास पहले था वो लव कुमार और यह है कुशल कुमार अरे बापरे, हमें पता भी नहीं चला और हमने दो दो बच्चे किड्नैप कर लिए बैसे भाईया, अब दूसरा वाला बच्चा गया किदर अब मैं राइम बोलूगा और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी मेरे साथ बोलो बाबू, इन गवारों को इंग्लिश बिलकुल नहीं आदे तू मुझे इंग्लिश में बोल, मैं हिंदी में लोगों को ट्रांसलेट करता हूँ ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार, चमकने वाला चमकने वाला छोटा सा तारा ऐसा ही है, अब अब आप दा वर्ल्ट सो हाई, ये दुनिया अपने सर से भी बड़ी है आपका टांसलेशन तो धूम से भी सॉलिद है भाई तुम्हें बैटिंग करनी आती है यह गली किरकेट टीम का कैप्टन था मैं अरे भाई मैं उस बैटिंग के बात नहीं कर रहा अरे और कितने टाइप की बैटिंग होती है अरे वो नहीं भाई अरे मुझे अभी तक मौका ही नहीं बिला रहे अभी तक क्यों नहीं भाई आप तो बोनी कर लो लेकिन वह मानेगी क्या भाई ऐसी बातों में ज्यादा सोचने का नहीं बस घोड़े पर सवार हो जाना हम मोगा है छक्का मार दो चला दा रहा है तो तो इतने दिन तक इसके लिए रुका था तुझे नहीं लगता जिंदकी में थोड़ा लेट हो गया है तो लाइफ में मैं दूसरे कामों में थोड़ा ज्यादा बिजी था इसलिए मुझे लेट हो गया ऐसा बांदा है तो बहुत मुश्किल होगी छोड़ दिया तो बहुत मस्ती होगी ऐसा क्या फंड्रेट परसेट माप रे आज खुदा मुझ में सकने महरबान है अभी कोल गाओ अजाओ यह क्या हो रहा है भाई असे क्यों चीला रहा है बस टाइम है न ऐसा ही शोर मचाते बाई ने संचुरी पूरी कर ली वह बिस धुराई है ना अच्छिन वह दौदा ना झास्ट तेरीके जो सोचा वो नहीं हो रहा है कुछ अअरी हो रहाए कुशाल कुशाल कुछ नहीं मैं हूं लवा है consultant तुम्हारी प्रॉब्लम ढूर करने के लिए हम दोनों कितनी बड़ी प्रॉब्लम में फसे हैं यह पता है तुम्हें ऐसा होगा मैंने कभी सोचा भी यह जैसे पहले से ही पता था लग राइट से हाया और लेट से निकल गया और डायरेक्ट शूमंतु हुगका अंकल टूटूजा अला यह मुझे कैसे पता होसा अगर इसना ना बच्चे मेरी ऐसी हालत होती क्या अबको कुछ भी नहीं बता अच्छा यह बात तो मुझे पहले से पता है यह क्या हुआ उस बच्चे को ऐसे क्यों देख रही हो तुम मेरी बेहन का बेटा है वो इतनी ओवर अक्टिंग मत करो पेपर और टीवी में मैंने भी इस बच्चे को देख लिया है सब को इसके बार में पता है अरे वो बात नहीं है एक घंटे पहले यह बच्चा आइटम राज के पास था फिर वो तुम लोगों के पास इतनी जल्दी कैसे आ गया आइटम राजा यह आइटम कौन है और बच्चा उसके पस कैसे गया परसों कुशाल की चेन और रिंग लोटाने के लिए जब मैं उसके घर गई थी एक बचाओंगा तो मुध गुलाब जा मुई जैसा फुल जाएगा तुशे ी पता है तेए फिल्मी प्रप्रब्लम को खब्रम करने एक भाई ने एक रास्ता निकाल तो एक एक बच्चा किटनाब उस से बचने के लिए दूसरा रास्ता निकला तो दूसरा बच्चा किटनाब तो जानती है हमने कुछ भी नहीं किया और हम पर दो बच्चों के किटनाब का इलजाम लग गया भाईया तुझ जैसी चोरनी से सच्चा प्यार कर बैठा है और तू उसके जिन्देगी के साथ खेल रही है तुझे उस पर जरा सा भी तरस नहीं आता उनके पास इतनी प्रॉपटी है कि दोनों हाथों से खर्च करने पर भी खतम ना हो लेकिन फिर भी वो सिर्फ 25 लाक रूबयों के लिए वो इतने मेनत कर रहे हैं उसकी वज़े सिफ तुम्हारा प्यार है मैं तो कहूंगी उन्हें प्लीज एक मौका दो कुशाल इतने दिनों से मैं तुम्हारे प्यार को समझ नहीं पाई I love you एजी ज़र ऐसे देखो जो होना था वो हो गया अभी जाकर बच्चे को पूली स्टेशन में दे आते हैं बेटी अरे पापरे अरे पापरे अरे पापरे क्यों अरे इस बच्चे को किड्नैप करके लायो ना नहीं चोड़ूंगा तुमको नहीं छोड़ूंगा तुम लोगों को सच बोल रहाँ अंकल यह किड्नैप हम दोनों ने चान बुछ कर नहीं किया हाँ अंकल यह बहुत बड़ी कहानी है मुझे तुम लोगों की बातों पर पूरा यकीन है अब तो मुझे खोल दो नहीं कुशल भाईया बेलकोल नहीं अगर इस पर दया दिखाएंगे तो हम जेल चली जाएंगे बोलो मंजूर है अरे भाई मेरी पीट में खुझली हो रहे है यह बहुत जोरों की मुझे खोल दो खोल दो भाई एजी ऐसा मत करो यह मेरी पापा के फ्रेंड है छोड़ दो इन्हें क्यों बैटे क्यों इसे अपने पती की तरह एजी एजी करके बुला रही हो एजी सुनो जी अंकल आपको एक सेंसेशनल निउस बताओ सेंसेशनल निउस ही है ना तो फिर सुनाओ सुनाओ यही है कुशल कुमार जिन्हें मेरे पापा ढून रहे हैं अरे बाप रे रेस्ट गेस्ट और फिर यह ने अट्वेस्ट यह सब क्या है वाई देखो सच-सच बता दो यह तुमारा होने वाला पती है होने वाला हूँ मैं अपने 25 लाख वाली कैश पार्टी को फून लगता हूँ सर एक्चुली वो पेपर में जिस बच्चे का एड दिया है ना वो हमारे पास है और वो बिल्कुल सुरक्षित है सर आप बताए कहां पहुंचाना है हम उसे वहीं पहुंचा देंगे उसे जिन्दा लोटाया तो 25 लाख मुर्दा लोटाया तो एक करोड़ दूँगा भगवान का शुक्र है ये बच्चा हमारे पास है इसलिए बच्च किया लेकिन आइटम राजा के पास जो बच्चा है उसका क्या अच्छा सुन भाई बच्चे को पकड़ कर दिया तो 25 लाख दूँगा ऐसा निउस्पेपर में दिया है बच्चा मेरे पास है पैसा ले करा और बच्चे को लेके जा उसे जिन्दा लटाया तो 25 लाख मुर्दा लटाया तो एक करोड दूँगा ये क्या रहे किड्नेप से मडर का परमूशन दे रहा है क्या पता भाई वापस पुछो न अच्छा भाई तुम थोड़ा कन्फ्यूस नहीं हो रहे हो नहीं मैं केलिया लूँ जिन्दा लटाया तो 25 लाख मुर्दा दिया तो एक करोड दूँगा ये उसे जिन्दा लटाया तो 25 लाख मुर्दा लटाया तो एक करोड दूँगा ये उसे जिन्दा लटाया तो 25 लाख मुर्दा लटाया तो एक करोड दूँगा ये आवाज किसके आप बता सकते हैं ये आवाज ये तो हमारे विश्वा की आवाज है विश्वा वो कौन है वो मेरी बेटी का क्लास्मेट है बचपन से ही उसके साथ उसकी अच्छी दोस्ती है दोनों एक ही स्कूल में एक ही कॉलिग में पड़े है लेकिन उसे बच्चे को मारने की क्या जरूरत है यही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है उसकी आपसे कोई पु आई के समय उसे मेरी बेटी से प्यार था, लेकिन मेरी बेटी दमाद जी से प्यार करती थी, तो मैंने दोनों की शादी करवा दी, वो शादी में भी आया था, और उसके बाद फिर छे सालों तक नहीं दिखा, जब मेरी बेटी और दमाद अलग-अलग हुए, तब विश्वा मुझसे एक बर मिला था अंकल आप चाहो तो श्रिशा को एक नया जीवन दे सकता हूँ उसे फूलों की तरह रखूँगा ये क्या कह रहे हो तो मैं श्रिशा से शादी करना चाहता हूँ वाट उठो उठो निकलो यहां से वो अंकल मेरी खेटी और दमाद में अभी डेवोर्स नहीं हुआ है कि वो लोग अपने लिए नया रिष्टा धून ले बस थोड़ी सी नोग छुक हुई है दोनों समझ जाएंगे और फिर जल्दी एक हो जाएंगे अंकल मेरा ये मतलब नहीं था कॉलेज के दिनों से ही मैं श्रीशा से बहुत प्यार करता हूँ लेकिन जब उसने शादी की तो मैं उसके जिंदगी से हमेशा के लिए दूर चला गया श्रीशा ने किरन को हमेशा के लिए छोड़ दिया है सोचकर मैंने ये बात कही और कोई मतलब नहीं था मेरा प्लीज अंकल मुझे समझे उस दिन के बाद से वो हमारे फैमिली फ्रेंड की तरह हमसे घुल मिल करके रहने लगा हमारे बच्चों का ख्याल हमसे कहीं ज्यादा रखता था वो लेकिन वो हमारे बच्चों को मारना क्यों चाता है ये बात ये बात मेरी समझ में नहीं आरी श्रीशा, I love you तुझे और तेरी प्रपर्टी को पाने के लिए क्या नहीं किया मैंने मैं इति चल्दी हार नहीं बात सकता तुझे इतनी असानी से नहीं जाने दूँगा जीतूँगा, जरूर जीतूँगा कोई नहीं रोक सकता मुझे यूजलेस तुझ पे लाखों खर्च किया फिर भी एक बच्चे को नहीं मार पाया सोचा था तु बड़े काम की चीज है इसलिए हायर किया तेरे बदले गली के किसी गुंडे को काम दिया होता तो मुझे इतना टेंशन नहीं होता हर कोई फोन करके बच्चा मेरे पास है, मेरे पास है ऐसा बोल रहा है पहले जा कि उसका पता लगा तू चल जा एक काम करते हैं इसलिए सत्या को ले जाकर उस बच्चे को ले आदे है एक नमबर भया यह आइडिया तुम्हें पहली आना चाहिए था जाओ बच्चे को ले आओ जाओ उस विश्वा का पूरा घर चान मारा सर कोई फादा नहीं और नो सर यह विश्वा की कॉल लिस्ट है सर और इसके हिसाब से उसका सिग्नल जुबली हिल्स के पास का है और दो इंटरनेशनल कॉल भी इसमें लिस्टेड है आपको एक बात बताना भूल गया हूं सर तीन दिन पहले मुझे सत्या का फोन आया था बच्चा लटाया तो पैसे मिलेंगे यह कंफरम किया था उसन मुझसे यह बात इतनी देर से बता रहे हो तुम वो कहा रहती है अटरनेशनल के चून कंफरे प्या है ठाइ़ प्या है जैए़ प्या जाइ़ आपको याइ़ इतनी जैए़ इतनी दोए़ अच्या है इतनी इतनी पैसे मिलेंगे अश्या है कुछार तुम यहां क्या करें हो पहले कार में रुको रुको कम ह啦 करें को जया हैाहे हैräge बहुता टुको व्हाहे बादा कर दो हुउचा हुई है छे तृ हुचाा औेखर्या ठॉको छेडैना हचा है इता क्जिता इता है तृ ये वाम इता है वो देखो वो रहा बाई मैं बोल रहा हो ना भाई उसे इसी घर में देखा था ए कौन हो तुम ए बच्चे को उठा ए चोड़ो ए चोड़ो ए चोड़ो ए चोड़ो इसको फोंचर रहा है चलो हलो है सुबू करना ना जली जरा कान है तुम लग राजा आइटम राजा ए पुरसी में बांध के रखा है तो यह बहुत डेंजर आदमी होगा इसके मुझे रुमाल थूट रहे है बाई हमारे पास तो अबड़ा है नि बच्चे को कहा ले चलेंगे मामा मिक्सी मामा कि यह वे जहां जा रहा है कि वे पूट प्रश कर दो जो रहे हैं वे पुस्प बताए कहां चले गए ते ज्ञादा चुट तो नहीं लगी ना कुछ वह खुद को आइटम राजा कह रहा था और वो उस बच्चे को किसी मिक्सी मामा के पास ले कर गया है मिक्सी मामा? मिक्सी मामा? ये नाम कहीं सुना सुना लगता है हाँ, याद आया एक बार जब वो बेवड़ा बिकर फुल्टो टुन हो गया था तब मैंने खुद उठा के उसे उसके अड़े पर उतारा था तो मुझे पता है कि वो कहा है चलो भाईया अरे सुनो सुनो मुझे खोल करके जाओ तुम्हारा भाला होगा अंकल जी एज में रहने वाले आपके एज में आपको चेजिंग और फाइटिंग की क्या सुरत है नहीं खोला तो मैं चिलाओंगा जोर से हां क्या बात है अच्छा यह क्या हुआ तुम्हें ये किस ने किया है इसने कितने चोटे कपड़े पहने है ये क्या है इस उमर में ये सब शोबा देता है क्या है तू कुछ बोलता क्यों यह है अच्छा मूर बंद है अरे घर में एक जवान लड़की है और तू ये सब देख रहा है ए भगवान वो टीवी चालू करके मुझे बादने वाला तुम्हारा दमा दिये क्या कुशर यहां पर आया है वो कहीं गया ही कब था जो यहां आएगा एक मेने से यही पर मर रहा है और एक बात जानलो जैसी तुम्हारी बेटी है ना तो तुम्हें दरदर भटकते रहना पड़ेगा जिन्दिकी भर और ये भी जानलो कि इस कहानी का स्क्रीन प्लेट डाइरेक्शन सारा कुछ तुम्हारी बेटी का क्या है पिछे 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 मामा क्या है रहे मिक्सी मामा रावडीज को और गुंडों को मिक्सी में घुमाने से बनता है मिक्सी मामा पता है मामा क्या गेटप है क्या सेटप है सुनरे कल मैंने कोरियन फिल्म देखी उनका सेटप अच्छा लगा इसलिए गेटप चेंज कर डाला आप भी ना मामा या इन बच्चों को देखो मामा क्यों रे जब तु बोल नहीं पाता था तब भी मामा ही बोलता था तेरी शादी हो गई और दो बच्चों का बाप भी हो गया तम मामा की यादा ही तुझे तु फिर ये किसके है ये है मैटर नो मामा ये डील करवादो मामा दो करोड मांगेगा एक अपने लिए एक में लिए एक तू लेगा एक मुझे देगा हम दोनों बराबर हैं क्या तीन करोड वसूल उससे तो मेरे और एक तेरा अलो कौनसर लाजा रावडियों को और गुंड़ों को मिक्सर में डाल कर बनता है मिक्सी राजा तुमसे पहले तू किसी आईटम राजा ने फोन किया था वो मेरा भांजा है मैं उसका मामा हूँ है टिपचाप काम की बात कर अभी दोनों बच्चे मेरे ही पास हैं तीन करोड दोगे तो बच्चे तुमारे पास नहीं तो हो जाएंगे पुलिस टेशन में जमा ए ए डुक डुक पैसा कहा लाना यह बता ओके भाई तीन करोड में कितने जिरो होते हैं ओ दस पंदरा होता होगा बे अब देखो मेरा जलवा एक्स्क्यूज मी हाई सर एक्चुली सर ने मुझे आपको तीन करोड देने के लिए भेजा है कैश कहा है कैश नहीं सर चेक है यह लिजी चेक है या किसी के मैयत की चादर मैं समझाता हूँ सर वो लाक या दसलाकी बात हो तो चोटा-चोटा चेक दे देते हैं लेकिन बात करोडों की है न इसलिए बड़ा चेक दे दिया हाँ सच्छा है मामा मैं अब दो मैच को ऐसा ही चेक मिलता है मैंने देखा है हाँ सच्छ में ठीक है इसमें जीरो कितने है जरा गिनना तो दो चार छे आट दस बारा है मामा अब यार हमारे पास बैंक अकाउंट कहा है सर यह बैरर चेक है सर इसे बैंक में दिखाऊगे न तो डारेक्ट कैश दे देंगे ओ सुपब यार आज से हम लोग चेक ही लेंगे नो कैश है या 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 इसे दो में से एक बच्चा दे दो और एक बच्चा कहा है सर अब तीन करोड़ और देकर दूसरे बच्चे को ले जाए सर अरे भगा ना इसको यहां पे चल निकल निकल मामा ने कहा ना निकल आप सुपब हो मामा जगार है अब तक यहां क्या कर रहा है तू चाहे जितनी भी कोशिश कर ले दूसरा बच्चा तुझे नहीं मिलेगा इज़त से तीन करोड़ लेकर आ और दूसरे को लेकर जा हाँ ठीक है जल निकल चल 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 बामा एक बार चेक फिर से पकरने दो ना प्लीज मिक्सी राजा इस कटाउट के पास बहुत कंटेंट है काउंटर वेस्ट किया तो अनकाउंटर कर दूँगा बच्चे कहां पे हैं बच्चे लोग नहीं बच्चा दोनों बच्चे तेरे पास ऐसा तुने फोन पे कहा था न मुस्से तेरा पंटर आया था तीन करोड का चेक बच्चा लेकर गया चैक कैसा चैक हैं तेरे चंचे का दिया हुआ चेक है बाराज जीरो आयक दिन के देख ले क्या हूआ चेक देखकर चक कर आ गया यह चाल है तूने तो भेजा है अच्छी तरह से देख ले 3 करोड का चेक है 3 के आगे 12 भी यह बेरर चैक है ऐठ डफर तीन क्रोड़ों का कोई बैरर चेक देता है क्या तुझे कोई चूना लगा गया यह चेक नहीं, चाल है अरी सूट बूट पहनने से कोई डॉन नहीं हो जा था एए, उस दूसरे बच्चे को ले किया मेरे पास एक धोखा खा लिया, हम दूसरी खा सकते नहीं कैश पर डिलिवरी, वरना हम तुझे पहचानते नहीं अब क्या बोलता है बोल, इजजट से बच्चा देगा की नहीं अब अरे तु बच्चा क्यों नहीं लाया तु बच्चे को बोलो, गाड़ी में ले जा रहे है एए, जा कर पकड़ो उन्हें घ्रराइव झालव जाल देगा है भाई क्या हुआ, स्टाइट नहीं हो रही है यार स्टाइट करो, क्या कर रहे हुँ चलो उत्रो, सत्या चलो रही चलो तादाट चलो चलो झ। कि खाव。 भॉखंग얌, शॉखंगह भॉखंग współ, जूखंग, जूखंग זה मुखंग हो। टॉखंग freely झाव. तॉखंग यॉखंग। है ते छीर काने हो उरस जपने है वो ज सब करांज है है जिरा सुमें है करें आप टूम्ट फने ड्र लकार अ भई बिँ बिँख प्हाइज बिँख वाइब बिँख बिँख headed वह देखो उधर देखो उधर देखो वो तुम्हारी बेटी है ना आपरे पापा हेलो पापा बेटी दामाद ने फिर फोन किया था क्या हाँ किया था ना पापा वो काशी चले गए है ओ अच्छा तो थोड़ा सा यू टर्न तो मार ना बेटी यह पापा किरी अपी आपासी है फुरीária मुलत क्लेड़ जामाध्या जाँ पूरी आओवाँ पूराँ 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 अंकल बच्चों को इन लोगों ने किड़ने अंकल मैंने बचाने के कोशिश के तो देखे मेरे क्या हल क्या बंद कर तुई अपने अक्टिंग बहुत हुश यार बनता है ना, चल तुझे बताता हूँ मैं डादी, मामी यह क्या, तुम दोनों भाई हो गया? नहीं अंकल कमाल की बात है, अच्छा बेटा, तुम दोनों ने सिर्फ हमारे बच्चे को ही नहीं ढूंडा मेरी बेटी और दामाद को भी दुबारा एक कर दिया, तुम्हारा आइसान मैं जिन्दगी बननी बूलूँगा अरो बापर, यह पैसे देगा की नहीं? सर, बच्चों को लोटा देंगे, तो पचासल लग रूपे कैश मिलेगा, ऐसा निउस्पेपर मैं आड दिया था मैं कुशल का अंकल हूँ, सुब्बो मेरी बेटी है तो मेरे ससुर हुए टैंक यू सेर, असली चेक मिलता है मामा, जा बात परना मुझे देगा क्या? देगा मामा, जाओ तो जाओ ना मामा, जाओ ना नमस्कार सर, आपके दोनों पोतों को बहुत सम्हाल के रखा है सर और इतने लोगों को पालने के लिए बहुत पैसा लगता है सर तो थोड़ा सा कुछ हमारे नाम पर भी कर दो सर सर बहुत दिलदार है येलो चेक फिर से बेरर चेक